फुटबॉल में इतना क्रेट कैसे है जिनरी लग क्या कारण है हर घर में बोलते हैं कि यहां तो फुटबॉल वाले हैं सर सहघ्डोल समभाग में नए-नए कलभों का गठन किया गया सर करीब 3000 कलभौ यह सर देखे जितने प्रकार के बुराई आती है ना मुझे पक्का विश्वास है आपको यहां नहीं आती होगी क्योंकि खेलता है ना वो खेलता है मुझे किसी ने बताया कि यहां कोई गाउं है जिसको कहते हैं मिनी ब्राजिल करीब पचास वर्सों से सर हमारे यहां फुटबॉल खेला जा रहा है पचास साल से जी सर अच्छा सर हमारे हर घर में फुटबॉल खिलाड़ी है सर हर उम्र के बालक बालिकाए सर फुटबॉल खेलते हैं जी सर हमारे गाउं की आबादी सर लगबग 200 है जिन में सर 45 बच्चे ऐसे हुए है जिनों ने राजच्टे इस तर पर भाग लिया हुआ है सर अरे वाँ जी सर इसलिए हमारे मुझे मन की बात में कभी आपके यह गाउं के लिए बोलना पड़ेगा हमारे यहां खिलाड़ी है फुटबॉल के खिलाड़ी में बोला जाय तो सभी के खून में ही फुटबॉल दोड़ता है सर जी सर लेकि मेरे लिए भी यह बड़ा सुखा दनुबह हुआ है मैं बताता हूं कि हमारी पूरा यहने दो तीन पीड़ी एक खेल के पीसे इतना पागलपन हो और उसके काने हर प्रकार के बहुर गाओं से जहां खेलते होंगे उसका मातावन ही अलग होगा उसका मिजाज अलग होगा आपके चेहरे पर आपका कॉन्फिनेंस में देख रहा हूं यह एक बड़ी ताकत आप लोगों ने प्राप्त क किये जी मैं तो आप सबको सलाम करता हूं कि मैं एरोबिक्स डान्स अच्छा और जुम्बा और डान्स का फिजिकल ट्रेनर भी हो तो फिर तो आपके यूटूब पर भी होंगे डान्स आपके हैं जी सर हां तो मुझे बता दिए यह कौन सा यूटूब है आपका सर मेरा देखना पड़ेगा मुझे कैसा डान्स करते हैं